किसान पुत्र choudhary charan singh। किसान पुत्र होने का गौरव प्राप्त करने वाले choudhary charan singh का जन्म तत्कालीन आगरा तथा अवध के संयुक्त प्रांत की मेरठ कमिश्नरी के वर्तमान गाजियाबाद जनपद में स्थित बाबूगढ़ छावनी के पास स्थित ग्राम नूरपुर के एक साधारण किसान परिवार में 23 दिसंबर 1902 को हुआ था। उनकी प्राथमिक शिक्षा गांव के ही स्कूल में हुई थी। सन 1925 में उन्होंने आगरा विश्वविद्यालय से एमए की परीक्षा पास की। इसके बाद उन्होंने वहीं से वकालत की पढ़ाई पूर्ण कर मेरठ में वकालत शुरू कर दी। कुछ ही समय में वे सफल वकील के रूप में स्थापित हो गए, परंतु उन्हें वकालत ज्यादा रास नहीं आई तथा सन 1930 में नमक सत्याग्रह में जेल जाकर choudhary charan singh ने अपनी राजनीतिक यात्रा का श्री गणेश किया। भारतीय स्वाधीनता आंदोलन के दूसरी श्रेणी के नेताओं में अपनी योग्यता, सूझबूझ नेतृत्व कुशलता तथा राजनीतिक पकड़ के बलबूते शिखर पर पहुंचने वाले choudhary charan singh ऐसे किसान नेता के रूप में उभरे जिन्होंने जमींदारी प्रथा को समाप्त करने का प्रश्न हो या भूमि सुधार विधेयक को विधान मंडल में पारित कराने का प्रश्न हो या कृषि संबंधी समस्याएं एवं सामाजिक सवाल हो, सामूहिक तथा सहकारी खेती का प्रश्न हो या जाति व्यवस्था का प्रश्न हो, गंभीरता से अपनी राय व्यक्त की। choudhary charan singh का कृषक लोकतंत्र तथा विकेंद्रीकृत अर्थव्यवस्था में गहरा विश्वास था। choudhary charan singh ने अपने राजनैतिक जीवन में संसदीय सचिव, उत्तर प्रदेश के विधि, न्याय, सूचना, कृषि एवं राजस्व मंत्री के अलावा प्रदेश के मुख्यमंत्री का दायित्व भी संभाला। choudhary charan singh ने केंद्रीय गृह मंत्री, केंद्रीय वित्त मंत्री, उप प्रधानमंत्री तथा देश के प्रधानमंत्री के दायित्व का भी निर्वाह किया। choudhary charan singh को किसानों की समस्याओं तथा ग्रामीण जीवन की कठिनाइयों का विस्तृत ज्ञान था क्योंकि वे जमीन से जुड़े नेता थे। एक साधारण ग्रामीण तथा साधारण किसान के पुत्र थे। वे एक कुशल राजनीतिज्ञ ही नहीं बल्कि एक महान समाज सुधारक, चिंतक, अर्थशास्त्री, यथार्थवादी दृष्टा तथा विचारक होने के साथ साथ किसानों, मजदूरों, दलितों, शोषितों तथा गरीबों के मसीहा थे जो हमेशा उनकी मुक्ति तथा समृद्धि के लिए सोचते, लिखते तथा संघर्ष करते रहे। choudhary charan singh ने महात्मा गांधी के उस आखिरी आदमी के दुख दर्द जिसके चलते वह गरीबी तथा भूखमरी की बदहाल जिंदगी जीने को मजबूर हुआ, के शोषण को बहुत ज्यादा करीब से देखा तथा पहचाना। choudhary charan singh एक आंदोलन ही नहीं बल्कि एक ऐसे समर्पित व्यक्तित्व थे जिनके भीतर गांव तथा भारत का दर्द छिपा हुआ था और वह यही कारण था कि किसानों, मजदूरों, गरीबों तथा समाज के दबे कुचले लोगों के प्रति हमदर्दी तथा उनके अधिकारों के लिए संघर्ष की भावना जीवन भर रही। किसान परिवार में जन्म लेने के कारण उन्हें ग्रामीण जनजीवन, किसानों, मजदूरों तथा खेती संबंधी समस्याओं की भली भांति जानकारी थी।
किसानों की समस्याओं को लेकर उनका मानना था कि किसी ग्रामीण या किसान की समस्या को वही अधिकारी या व्यक्ति हल कर सकता है, जिसकी सोच वस्तुओं के प्रति किसानों की तरह की ही हो। यही कारण था कि choudhary charan singh ने 50% उच्च प्रशासनिक पदों पर खेतीहर अथवा गांवों के रहने वालों के लिए आरक्षित करने की वकालत की थी। choudhary charan singh ने जमींदारी उन्मूलन का सबसे महत्वपूर्ण कार्य किया था। उनके इस कदम से भूस्वामियों, भूसामंतों तथा उनके चाटुकार प्रतिनिधियों में हड़कंप मच गया था तथा उन्होंने choudhary charan singh के इस कदम का जमकर विरोध किया था, मगर यह विरोध बेकार गया। अपने एक लेख में choudhary charan singh ने काश्तकारी, पूंजीपति, मुआवजा, भूमिधारी, अधिकार, खेतीहर की उपलब्धियां, बैंक तथा भूमिहीन मजदूर आदि विभिन्न मुद्दों पर स्पष्टीकरण तो दिया ही, साथ ही उसमें यह भी लिखा कि इस कानून से एक ऐसे किसान का उदय होगा। इस अवधारणा के अंतर्गत उनका भूमिधर जनतंत्र का आधार होगा। किसानों की समस्याओं की गहरी जानकारी तथा उनके समाधान के लिए सोचने का ही परिणाम था सन उन्नीस सौ तिरपन में बना चकबंदी कानून। choudhary charan singh को इस बात की भलीभांति जानकारी थी कि किसानों को दूर-दूर या अलग-अलग स्थानों पर फैले छोटे-छोटे खेतों के कारण जहां भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है, वहीं इससे फसलों का उत्पादन भी प्रभावित होता है। इस कानून का किसानों को भारी लाभ हुआ। उनके दूर-दूर के खेत एक या दो स्थानों पर ही चक के रूप में एकत्र हो गए। बेकार की मेएं खत्म हो गईं। सिंचाई का जहां प्रबंध हो गया वहीं रखवाली आसान हो गई तथा चकों तक जाने के लिए रास्ते, चकरोल मिल गई। इससे उपज में जहां बढ़ोतरी हुई वहीं श्रमशक्ति में भी बचत हुई। उनका कृषि विकास के क्षेत्र में यह क्रांतिकारी कदम था। choudhary charan singh जहां स्वामी दयानंद से प्रभावित थे, वहीं उनके जीवन पर महात्मा गांधी का प्रभाव था। उनमें जहां गांधी जी की तरह सादगी तथा ईमानदारी थी, वहीं सरदार पटेल की तरह परिणाम की चिंता किए बिना निर्णय लेने की क्षमता, स्पष्टवादिता तथा निर्भीकता भरी थी। वे तानाशाही के घोर विरोधी थे। कोई भी समस्या हो, choudhary charan singh का चिंतन सदैव निर्भीक रहा करता था। पंजाब समस्या को लेकर उन्होंने लोकसभा में जो विश्लेषण किया, उससे उनकी निर्भीकता, स्पष्टवादिता तथा दूरदृष्टिता दृष्टिता का परिचय मिलता है। उन्होंने कहा, पंजाब का बंटवारा ही सबसे बड़ी गलती थी। इसके परिणाम भविष्य में गलत निकलेंगे। पंजाबी भाषी राज्य का गठन देशहित में नहीं होगा। आज परिणाम हमारे सामने है। choudhary charan singh ने देश के विकास के लिए जनसंख्या नियंत्रण को जरूरी मान था। उनकी मान्यता थी कि हमारा देश विशाल जनसंख्या वाला देश है, अतः यहाँ ऐसे उद्योगों को प्राथमिकता नहीं दी जा जिसमें सारे काम मशीनों द्वारा कराए जाए तथा कम लोगों को रोजगार मिले। वे ऐसे कुटीर उद्योगों की आवश्यकता पर बल देते थे जिसमें उत्पादन के साथ ही ज्यादा से ज्यादा लोगों की भागीदारी हो। उनका मानना था कि गांवों में कुटीर उद्योगों की स्थापना से कृषि उत्पादन इनमें खपाने में कोई मुश्किल नहीं आएगी तथा नहीं कच्चे माल की कोई समस्या सामने आएगी।
वे कृषि भूमि पर बोझ कम करने के हिमायती थे। उनका कहना था कि जब ज्यादा से ज्यादा लोगों को रोजगार मिलेगा तो उनकी क्रय शक्ति बढ़ेगी तथा कृषि भूमि पर बोझ भी कम होगा। choudhary charan singh का मानना था कि काला धन देश की अर्थव्यवस्था के लिए खतरनाक है। वर्ष उन्नीस सौ सड़सठ में उन्होंने काले धन में वृद्धि तथा इसे कैसे बाहर निकाला जाए शीर्षक से एक लेख लिखा तथा अपने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्रित्व काल में इसे देश के विभिन्न प्रांतों के मुख्यमंत्रियों को भेजा था। इस लेख में choudhary charan singh ने जो सुझाव दिए थे वे आज भी प्रासंगिक है। देशवासियों के मौजूदा सामाजिक, आर्थिक अभिवृत्तियों में परिवर्तन लाए बिना देश समृद्धशाली नहीं होगा। गांव तथा खेती को उन्होंने विकास का आधार माना। उन्होंने देश की बदहाली के लिए गरीबी, बेरोजगारी तथा आर्थिक हालात को दोषी ठहराया। choudhary charan singh जाति प्रथा को राजनीतिक गुलामी का प्रमुख कारण मानते थे। उन्होंने स्पष्ट किया कि जाति व्यवस्था के मोड़ के चलते देश में एकता का अभाव रहा तथा इसी कारण से हम विदेशी आक्रमणकारियों का मुकाबला करने में हम नाकाम रहे। जातिवाद की प्रथा आज भी हमारे समाज को घुन की तरह खाए जा रही है। स्वार्थों को राजनीति के चलते वर्तमान में भी हमारा समाज इस कोर से छुटकारा नहीं पा सका है। choudhary charan singh जब सूचना एवं न्याय मंत्री थे तो उन्होंने उत्तर प्रदेश सरकार के राजस्व विभाग को आदेश जारी कराए कि किसी भी रिकॉर्ड में जाति दर्ज न की जाए। 16 फरवरी उन्नीस सौ इक्यावन को प्रदेश कांग्रेस कमेटी की बैठक में चौधरी साहब ने प्रस्ताव रखा था कि कांग्रेस का कोई सदस्य स्वयं को जाति के आधार पर बने किसी संगठन अथवा संस्था से नहीं जोड़ेगा। उनका यह प्रस्ताव भारी बहुमत से पारित भी हुआ। choudhary charan singh ने धर्म तथा राजनीति को अलग करने का सुझाव दिया था। उनका मानना था कि धर्म के आधार पर गठित दलों को राजनीति में प्रवेश की इजाजत नहीं देनी चाहिए, परंतु वोटों की राजनीति के चलते कांग्रेस सरकार ने इस तरफ कोई ध्यान नहीं दिया। पंजाब समस्या इसी ध्यान न देने का परिणाम है। को लोकसभा में पंजाब समस्या पर काम रोको प्रस्ताव पर बोलते हुए choudhary charan singh 26 जुलाई सन उन्नीस सौ तिरासी ने धार्मिक सांप्रदायिकता से समझौता न करने की चेतावनी दी थी। उन्होंने साफ कहा था कि सरकार इस मसले को जल्दी हल करे, यदि देश के हितों को अपने से ऊपर रखा जाएगा तभी बात बनेगी, अन्यथा नहीं। आज राम जन्मभूमि बाबरी मस्जिद जैसे विवाद भी इसी धार्मिक क्षुद्रता की उपज है। choudhary charan singh की भाषा के सवाल पर बिल्कुल स्पष्ट मत था कि जिस देश की भाषा एक भाषा नहीं होगी वह देश राष्ट्रीयता के तौर पर मजबूत नहीं रह सकता। उनके दिल में सभी भारतीय भाषाओं के लिए सम्मान था, लेकिन वे राष्ट्र को एक सूत्र में पिरोने के लिए हिंदी को संपूर्ण राष्ट्रभाषा का दर्जा दिए जाने के हिमायती थे। उनका मानना था कि जब तक सरकारी कामकाज में हिंदी का प्रयोग अनिवार्य नहीं बनाया जाएगा, तब तक राष्ट्रीय एकता के धागे मजबूत नहीं होंगे। choudhary charan singh चुनाव आयोग को निष्पक्ष तथा प्रभावी बनाए जाने के लिए हमेशा जोर देते रहे। चौधरी साहब का मानना था कि निष्पक्ष चुनाव लोकतंत्र की आत्मा है।
इस दृष्टि से वे भारतीय चुनाव प्रक्रिया में व्याप्त विसंगतियों के प्रति सदैव चिंतित रहते थे। choudhary charan singh ने भारत के चुनाव आयोग को इस संदर्भ में कुछ सुझाव भी भेजे थे। इन सुझावों में चुनाव आयोग को निष्पक्ष व प्रभावी संस्था बनाने के लिए इस बात की अनुशंसा की थी कि चुनाव आयुक्त तथा चुनावी मशीनरी किसी भी स्तर पर सरकार से प्रभावित न हो। चुनाव आयुक्त का चयन उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों की समिति की अनुशंसा पर किया जाए, न कि केंद्रीय मंत्रिमंडल की अनुशंसा पर। जब तक ऐसा नहीं होगा, निष्पक्ष चुनाव तब तक केवल मृगमरीचिका ही बने रहेंगे। चुनावों में धनबल, भुजबल, पुलिस तंत्र तथा प्रशासन के दुरुपयोग को रोकने के संदर्भ में भी उन्होंने अनेकानेक महत्वपूर्ण सुझाव चुनाव आयोग को भेजे थे।